जोस्तों सलाम नमस्ते मैं हुटी पूटार्जयन और आप देख रहा हैं पूटी न्यूज पूटी न्यूज में आप सबों का एक बाफिर से स्वागत है रफ्तार का कहर एक बाफिर से सीतामरी जिला के नानपुर्थ अनच्छत्र के जदूपटी गाउं में देखने को मिला जहां एक ओवरलोग डंपर की चपेट में एक महिला के आजाने से महिला गंबी रूप से जख्मी हो गई जख्मी महिला का नाम सेरुन मिसा बताया गया जो अस्थानिये महम्मद दाउद की पत्मी है परतक्स दर्चो ने बताया के महिला सरक पार कर रही थी उसी समय ओवरलोग गिट्टी से लदे डंपर की शिकार हो गई गट्टा के बाद डंपर चालक तेजी से रुनिशादपूर की तरफ भाग रहा था लेकिन अस्थानिये यूगों को ने डंपर का पीछा कर बहरा में उसे पकड़ लिया और उसे घट्ना अस्थर लेकर आये गट्टा की सूचना परनानपुर्धाना पुलिस घट्ना अस्थल पहुँचकर डंपर चालक को अपने कब्जे में ले लिया भायल महिला को परिजनों के द्वारा पूप्री पीस्टी में लाया जया जहां उसकी जंभीर इस्थिति को देखते हुए बहतर इलाज के लिए मुझाफरपूर रेफर कर दिया गया घट्टा को लेकर अस्थानिय लोगों में काफी आतोस नजर आ रहा था और आए भी क्यों ना क्यूंकि रफ्तार का कहर थमने का नाम ही नहीं ले रहा है इन दिनों आप देख रहे हैं पूप्री नियूज पूप्री नियूज को पूप्री नियूज की हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे न डरेंगे न दराएंगे किवल सच जिखाएंगे न फक्ष न भीपक्ष बिल्पूल निस्पक्ष और निस्पक्ष खबरों के लिए पूप्री नियूज को जादा से जादा लाइक शेयर फॉलो करते थे बीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर कर दें कैसे हुई और कब हुई है कि अब इस प्रफ्राइब शाय और दर्म आप जाई है तो जाथ प्रफ्राइस नियूज के लिए यारि ने लिए घरी को नान से बैसे बहुत आगा लाइन ने लेए इन तो इसफोर दोप्तर ब पुरा गोर खड़ाव एक हारी बदा ठोट के भाग गया था पहरा बाहरा से पघर के मेरा दोस्ता बलागा उसको भाग जाता हो उसको पहरा तो पहरा किना है आगे पुछिया अभी ड्राइबर को कुछ नहीं किया गया तो फिर गारी को बंचो दाग लगा देगा तरकारी र मेला हुई है जो घाल हुई है महिला उनको इलाज के लिए अपको नम क्या है मेरा नाम गुल्शन खातूर आपको मुहमद दिल्दार मेरी अम्मी है मेरी अम्मी को रोट पर सा किसी आके ले ले था के एक सिटन कर दिया अफर ओफर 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 ही ओफर शिवशक्ति बजाज पूपरी लाया है आपके लिए मेगा लग की ड्रॉव और निश्यतु पहार प्रत्य गारी की खड़ित पर ले कर जाएं प्री हेलम मिक्सर ग्राइंडर और आयरं यह ओफर सिमित समय के लिए है इसलिए आप सफर में जरूर शामिल हो जाएं